का पहला क्वेश्चन है कि भारत में प्रवासी भारतीय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? सो 9 जनवरी। इस क्वेश्चंस में आपको दो से तीन डेट याद रखने हैं, वहाँ से वन लाइनर क्वेश्चंस बन जाएंगे। तो 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। इसका जो शुरुआत है, स्थापना, वह 2003 से किया गया है। सो यह 9 जनवरी दो उन्नीस सौ पंद्रह को महात्मा गांधी की दक्षिण अफ्रीका से मुंबई वापसी की याद में मनाया जाता है। क्लियर? तो ये 1915 का भी डेट याद रखना। इस समय जो महात्मा गांधी हैं वो दक्षिण भारत से वापस आते हैं भारत के लिए। सो 9 जनवरी 1915 को भारत वापसी करते हैं दक्षिण अफ्रीका से, तो ये डेट आप याद रखना है। इसका स्थापना 2003 में भारत सरकार के विदेश मंत्रालय द्वारा भारतीय प्रवासी समुदाय को भारत से अधिक निकटता से जोड़ने के लिए यह स्थापना किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2024 के लिए संयुक्त राष्ट्र विश्व आर्थिक स्थिति और संभावना रिपोर्ट के अनुसार 2024 में भारत के लिए अनुमानित जो जीडीपी है, विकास दर क्या है? सो 6.2। भारतीय अर्थव्यवस्था के 2024 में 6.2 की दर से बढ़ने का अनुमान है, जो कि 2023 के 6.3% अनुमान से थोड़ी कम है। 2024 के लिए संयुक्त राष्ट्र विश्व आर्थिक स्थिति और संभावनाएं रिपोर्ट में कहा गया है कि यह भारत को दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित करता है। क्वेश्चन नंबर 3 है वाचो वुडेन क्राफ्ट। वाचो वुडेन क्राफ्ट जिसे हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है, किस राज्य से संबंधित है? तो अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश की तीन वस्तुओं को प्रतिष्ठित भौगोलिक जो जीआई टैग है वो दिया गया है। कौन कौन सा? आदि केकरी किस्म का जो अदरक है, नेक्स्ट है बनी कालीन और वाचो लकड़ी का जो शिल्प है, इसको जीआई टैग दिया गया है, तो इसको याद रखना। स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 4 है, कौन सी कंपनी बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन गहरे सागर परियोजना का संचालन कर रही है? सो तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड ONGC। तेल और प्राकृतिक गैस निगम बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन गहरे सागर परियोजना का संचालन कर रही है। कृष्णा गोदावरी बेसिन भारत के पूर्वी तट पर पेट्रोलियम युक्त बेसिन है। तो ये आपको थोड़ा सा ज्योग्राफिकल भी एस्पेक्ट्स याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 5 है, लांजिया सौरा पेंटिंग जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, किस राज्य से संबंधित है? तो उड़ीसा। लांजिया सौरा पेंटिंग जिसे एंकोन्स या एडिटल्स के नाम से भी जाना जाता है, उड़ीसा के दीवार भित्ति कला की एक अनूठी शैली है। यह कला लांजिया सौर समुदाय से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। लांजिया सौर समुदाय से संबंधित है, जो एक पीवीटीजी है।
मुख्य रूप से रायगढ़ जिले में रहता है। यह पेंटिंग घरों की मिट्टी की दीवारों पर चित्रित बाहरी भित्तियों के रूप में है। लाल मैरून पृष्ठभूमि पर सफ़ेद पेंटिंग बनी हुई है। ऐसा माना जाता है कि लांजिया सौरा अपने देवताओं और पूर्वजों के प्रति आभार व्यक्त करने और अपने समुदाय की भलाई के लिए अपनी दीवारों को एडिटल कलाकृतियों से रंगते हैं। सो प्रकृति के प्रति आदिम जनजातियों के प्रेम और स्नेह को दर्शाते हुए उनमें आदिवासी मानव, पेड़, जानवर, पक्षी, सूर्य, चंद्रमा जैसे विषय शामिल हैं। तो याद रखना, उड़ीसा राज्य है, लांजिया सौरा पेंटिंग है, किस समुदाय से जुड़ा हुआ है, किस राज्य से जुड़ा हुआ है, ये आपको विशेषता याद रखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सुकांत मजुमदार। सुकांत मजुमदार जो कि संसद रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं में से एक हैं, किस राजनीतिक दल से संबंधित हैं? सो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी। संसद रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं में से एक सुकांत मजुमदार भारतीय जनता पार्टी भाजपा से हैं। लोकसभा में उनके प्रदर्शन के आधार पर शीर्ष प्रदर्शन करने वाले सांसदों को सम्मानित करने के लिए संसद रत्न पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किए जाते हैं। याद रखना, अगर पूछ लेता है तो आपको बताना पड़ेगा कि प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। हाल ही में मजुमदार के साथ पुरस्कार पाने वाले शिवसेना में श्रीकांत एकनाथ शिंदे, भाजपा से सुधीर गुप्ता, राकपा से अमोल राम सिंह कोल्हे और कांग्रेस से कुलदीप राय शर्मा शामिल है। यह पुरस्कार भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण सम्मान है जो लोकसभा में सांसदों के योगदान और प्रदर्शन को उजागर करता है। क्वेश्चन नंबर सात है, उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व जो हाल ही में खबरों में था, किस राज्य में स्थित है? सो छत्तीसगढ़। उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व जो हाल ही में अतिक्रमण से संबंधित मुद्दों के कारण खबरों में था, छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले में स्थित बाघ अभ्यारण्य को अपने बफर क्षेत्र में अवैध अतिक्रमण के कारण चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। कानूनी लड़ाई के बाद छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ने रिजर्व में अतिक्रमणकारियों को हटाने का आदेश दिया है, जहां अदालत ने अतिक्रमणकारियों द्वारा दायर याचिका को खारिज कर दिया है। यह कार्रवाई साक्ष्यों पर आधारित थी। इसमें इसरो उपग्रह इमेजेस भी शामिल है। इससे पता चलता है कि अतिक्रमित क्षेत्र 2012 तक कभी घना जंगल था। इस मुद्दे ने अवैध अतिक्रमण के संदर्भ में भारत में वन्य जीव अभ्यारण्य के सामने आने वाली चुनौतियों और सतर्क संरक्षण प्रयासों की आवश्यकता पर प्रकाश डाला है। तो राज्य का नाम याद रखना Chhattisgarh, Udanti Sitanadi tiger reserve. Question number आठ है, क्याउक फ्यू सेज और गहरा समुद्री बंदरगाह जो कि हाल ही में खबरों था, किस देश में स्थित है? म्यांमार। याद रखना यहाँ पर बहुत मजबूत एक्सेस अपना चाइना बनाना चाहता है। क्यों? क्योंकि जो बे ऑफ बंगाल है उसकी एक्सेसिबिलिटी बहुत आसान हो जाएगी और भारत को डिफेंड करने में काफ़ी चाइना को आसानी हो जाएगा। ठीक है, तो क्याउक फ्यू सेज ये नाम याद रखना, यह म्यांमार में स्थित है। इसके द्वारा एक्सेसिबिलिटी बन जाएगी चाइना का बे ऑफ बंगाल में भारत के समक्ष डिफेंड करने के लिए। तो ये आपको याद रखना है। ये जगह कुछ ऐसे विशेषता जो भौगोलिक रूप से जुड़े होते हैं वो आ जाते हैं। आईआर में भी इसका सेगमेंट का काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो चीन पश्चिमी म्यांमार के रखाइन राज्यों में एक विशेष आर्थिक क्षेत्र एस ई जेड के निर्माण में तेजी लाने पर जोर दे रहा है। इस पहल का उद्देश्य बंगाल की खाड़ी तक आसान पहुंच सुनिश्चित करना है चाइना का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ है, शेख हसीना जिन्होंने हाल ही में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथी बार रिकॉर्ड हासिल किया है, किस राजनीतिक दल से संबंधित है? तो अवामी लीग। शेख हसीना जिन्होंने हाल ही में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथी बार रिकॉर्ड हासिल किया है, अवामी लीग से हैं। उनके नेतृत्व में अवामी लीग ने बांग्लादेश के आम चुनाव में 300 सीटों वाली संसद में 200 सीटें जीती हैं। यह महत्वपूर्ण जीत न केवल प्रधानमंत्री के रूप में शेख हसीना की स्थिति को मजबूत किया है, बल्कि बांग्लादेशी राजनीति में अवामी लीग की मजबूती उपस्थिति को भी प्रभाव की भी पुष्टि किया है। इन चुनाव में पार्टी की सफलता ने देश की राजनीतिक परिदृश्य में उनके एक लंबे समय से चले आ रहे प्रभुत्व को जारी रखा है। और अगर हम बात करें एज ए पॉलिटिकल रिलेशन, तो बांग्लादेश का शेख हसीना के उपस्थिति में एक अच्छा रिकॉर्ड रिलेशंस रहा है भारत का इन दोनों देशों के समक्ष। तो भारत के फेवर में शेख हसीना का प्रधानमंत्री बनना भारत के फेवर में ऑल टाइम से रहा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दस है, लास्ट है, ओरका जिससे हाल ही में बोइंग द्वारा अमेरिकी नौसेना को सौंपा गया था, किस प्रकार का वाहन है? सो बिना चालक दल वाला समुद्री वाहन है, इंपॉर्टेंट है। सो ओरका जिसे हाल ही में बोइंग द्वारा अमेरिकी नौसेना द्वारा सौंपा गया है। स्वायत्त पनडुब्बियों की एक नई श्रेणी की लंबी अवधि के महत्वपूर्ण मिशनों को पूरा करने और विशेष रूप से बदलते वातावरण और विवादित जल में समुद्री समुद्री प्रभुत्व हासिल करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह विकास समुद्री और खुफिया प्रणालियों में एक मील का पत्थर है, जो कि स्वायत्त पानी के नीचे वाहन प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में बोइंग के दशक भर के अग्रणी काम को प्रदर्शित करता है। So everybody, so one liner हमने सेगमेंट देखा, इसको हमने विस्तृत रूप से भी बात इस पे किया। अगर ये आपको exam के रिलेवेंट लगते हैं तो प्लीज़ छोटा सा शॉर्ट नोट्स भी इसका तैयार करना। So thank you so much. चलिए फिर मिलते हैं अगले सेगमेंट में। Thank you so much, धन्यवाद।